तुम किसी को भी नहीं बचा पाओगे।
हेलो मार्वलियन, कैसे हैं आप? जी हाँ, अगर आप मार्वल के फ़ैन हैं तो ये रिव्यू आपके लिए है, और आप एक औसत ऑडियंस भी हैं तब भी ये आपके लिए है, और आप ठीक ठाक सिनेमा देखना चाहते हैं तब भी ये रिव्यू आप ही के लिए है। थिएटर गया, फर्स्ट डे फर्स्ट शो देखा और आकर आपके लिए रिव्यू करने को हाजिर हो गया हूँ। कैसी लगी मुझे, क्या है इसका प्लस पॉइंट, क्या है इसका निगेटिव पॉइंट, इन सब की बात करूंगा। लेकिन भाई साहब, रिव्यू शुरू करने से पहले आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है, अगर आप पहली बार चैनल पर आए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो देर मत करिए गुरु, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसे ही मज़ेदार इंटरेस्टिंग रिव्यू आप हमेशा हॉनेस्ट रिव्यू हम पाते रहें। पहले तो आपको और आपके पूरे परिवार को दीपावली की बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। eternals के प्लस पॉइंट की बात करें तो ये कमाल के CGI और VFX, music score और क्लोज how के खूबसूरत सनसेट और उसके डायरेक्शन का कमाल, एक अद्भुत, एक बेहतरीन पोएम की तरह प्रेजेंट होती है ये इटर्नल मूवी। तो ये उसका सबसे खूबसूरत प्लस पॉइंट है, सबसे अच्छा प्लस पॉइंट है कि मूवी इस कारण से भी आप देखें, आपको एक खूबसूरत लोकेशन, खूबसूरत DOP, कमाल का कॉस्ट्यूम, भाई साहब मार्वल का खर्च हुआ पैसा दिखता है, वाजिब दिखता है। अच्छा तरीके से उन्होंने जो पोर्ट्रे किया है ना स्क्रीन पर, वो दिखता है। एक बड़े स्क्रीन पर थिएटर में जब आप इसे देखेंगे तो वो खूबसूरत कॉस्ट्यूम, वो खूबसूरत CGI का इस्तेमाल, VFX, location, सब कुछ दिखता है। तो दिल जीत लिया है मार्वल ने ये दिखाकर। स्टोरी यूनिक है, बेहतरीन है, उसका प्रेजेंटेशन थोड़ा फीका है, वो मैं अभी निगेटिव पॉइंट में बात करूंगा उसके बारे में। लेकिन प्लस पॉइंट ये भी है इसका कि ये खूबसूरती से एशियंट से लेके मॉडर्न एज को पोर्ट्रे कर देते हैं। वो कारण भी बताते हैं कि वो क्यों नहीं एवेंजर के मुठभेड़ में शामिल हुए, क्यों नहीं थेनोस से उन्होंने धरती को बचाया। प्लेग से लेके, हैजा से लेके यहाँ तक कि कोरोना तक वो तटस्थ भाव से किनारे बैठकर ह्यूमन को मरते हुए देखते रहे, लेकिन उन्होंने इंटरफेयर नहीं किया। क्यों? क्योंकि सेलेस्टियल ने उन्हें नियुक्त किया है डेवियन से लड़ने के लिए। डेवियन से जब खतरा हो लाइफ पर, ह्यूमन लाइफ हो या किसी भी क्रिएचर लाइफ को, जब डेवियन अपने भोजन के लिए निगलते हैं तो उस दौरान eternals उन्हें एलिमिनेट करने के लिए, उन्हें डिस्ट्रॉय करने के लिए उनसे लड़ेंगे, और इस दौरान वो धरती को, ह्यूमन को, बाकी रेसेस को बचाने के लिए जरूर आएंगे। अब बात करते हैं इसके निगेटिव पॉइंट के। देखिए, आप 10 सुपर हीरोज़ को इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, किसी से दर्शक परिचित नहीं है, एक ऑडियंस के तौर पर हम उससे कनेक्ट नहीं कर पाते, क्योंकि उनकी कहानी जो है, उनकी बैकग्राउंड जो है, उसे ठीक से एक्सप्लेन नहीं किया गया है। रियान फिरफो और काज फिरफो की मज़ेदार, यूनिक, पावरफुल स्टोरी और क्लोज how जैसा कसा हुआ डायरेक्शन के बावजूद, एक मज़ेदार स्क्रीन प्ले होने के बावजूद, इतना कमाल का सीजीआई और वीएफएक्स डीओपी होने के बावजूद ये वो फील नहीं दे पाती है जो अवेंजर दी में था। तो अवेंजर वाली वो जो फीलिंग है वो मिसिंग है। मुझे आज भी याद है 27 अप्रैल 2018 को जब अवेंजर इन्फिनिटी रिलीज हुई थी और अगले साल 27 अप्रैल 2019 को जब एंड गेम रिलीज हुई थी, तो उसमें जो मज़ा था, जो फील था ना, वो आत्मा तक जाता था, वो इसमें मिसिंग है। इतना बड़ा स्केल होने के बावजूद इटर्नल में वो मिसिंग है। उसका एक बड़ा कारण मुझे ये लगता है कि क्लोज how का जो मास्टरी है वो ह्यूमन इंटीमेट ड्रामा सीन को जिस तरीके से पोर्ट्रे करती हैं और जिस तरीके से इसमें भी उन्होंने पोर्ट्रे किया है, सनसेट सीन दिया है जिन उन्होंने, असल उनकी महारत उसी में। ह्यूमन इंटीमेट ड्रामा सीन है तो जाहिर सी बात है इसमें सेक्स सीन भी है। जी हाँ, फैमिली के साथ जा रहे हैं तो बी अवेयर। मेरा अपना मत है कि मार्वल को खास करके इटर्नल के लिए फिर से जो रूसो ही चाहिए थे डायरेक्शन की कुर्सी पर फिर से, ताकि वो उसे और बेहतर कर सकते। इधर का हुआ ना उधर का हुआ। और दूसरा कारण है, मैं वो कारण मैं अपने लिए बता रहा हूँ, मुझे दुख हुआ देखकर। आपने बॉलीवुड दिखाया, किंगो जो इसमें है, कुमैल नंजियानी जो इसमें किंगो का रोल प्ले कर रहे हैं इमोर्टल इंटरनल का, उनकी एक्टिंग, वो डांस देखते हुए और उस दौरान जब वो डायलॉग डिलीवरी करते हैं तो मुझे रणवीर सिंह की याद आ गई। क्यों भाई, आपने रणवीर सिंह को ही देखा है क्या बॉलीवुड का रेफरेंस लेते हुए? हाँ, और डांस नंबर तो ठीक नहीं है, लेकिन उन्होंने जो म्यूजिक दिया है, जो लिरिक्स दिया है, वो ठीक ठाक है। मुझे एक बार तो लगा कि ये भजन है <laughs> ऐसा। अब क्यों वेस्टर्न आइज़ हमें बुक से लेकर सिनेमा तक उसी चश्मे से देखती आई है जिस चश्मे से वो पहले देखती रही है? क्यों हमें टाइप कास्ट समझते हैं? भाई हिंदुस्तान बहुत बड़ा है और विविध है, वो वेराइटी है उसमें, वो आप नहीं दिखा पा रहे हैं, टाइप कास्ट दिखा रहे हैं। तो ये थोड़ी खली मुझे मार्वल को थोड़ा इस पर ध्यान देना चाहिए था। कुल मिलाकर ये देखे जाने लायक फिल्म, अगर आप मार्वल के फ़ैन हैं तो आपके लिए तो ये कंपलसरी है देखना। थिएटर में तो भाई साहब मज़ा आया। कई बार आप शौक हो जाते हैं, रुकते हैं, सोचते हैं कि अच्छा ये क्या हो रहा है, और भाई कई बार इमोशन एकदम फवारे की तरह ऊपर उठ जाते हैं। तो ओवरऑल ये बढ़िया है। लेकिन फिर भी मैं जाते जाते आपसे यही कहूँगा कि अवेंजर जैसा रिक्रिएशन नहीं कर पाए। एक नई यूनिक बेहतरीन CGI, VFX, story, direction, screen play, कहानी होने के बावजूद अवेंजर जैसा नहीं कर पाए। बहरहाल आपको ये हॉनेस्ट रिव्यू पसंद आया है, ये मेरी मेहनत थिएटर जाकर देखकर आपको रिव्यू करने का मेहनत अगर आपको पसंद आया है, वीडियो पसंद आया है तो लाइक करिए, इसे औरों तक शेयर करिए, कमेंट में अपना फीडबैक दीजिए। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, पहली बार चैनल पर आए हैं तो जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वो मिलेंगे नेक्स्ट रिव्यू में। हिंद।